हे गाइस व्हाट्सअप, तो आज वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि kyo hai bullet itni famous स्पेशली इंडिया के अंदर। तो ये जो मोटरसाइकिल आप देख रहे हो royal Enfield bullet 350, ये इतनी ज़्यादा फेमस क्यों है, इस चीज़ के बारे में बात करेंगे। भाई आपने ओल्ड बुलेट भी सुना होगा, उल्टे गियरों वाली बुलेट भी सुना होगा, या classic 350 को भी बुलेट ही कहते हैं लोग। तो क्यों इतनी फेमस है ये बाइक? तो सबसे पहले रॉयल इनफील्ड की जो ये बाइक है, इसकी जो साउंड है ना, ऐसी साउंड आपको कोई और मोटरसाइकिल नहीं निकाल के दे सकती, खुद रॉयल इनफील्ड की भी। ठीक है, अगर आप ओल्ड बुलेट की बात करो या ओल्ड मॉडल जो बुलेट आता था आपका, उसका तो भाई मुकाबला ही नहीं है, उसके साउंड का तो ये वाला बुलेट भी मुकाबला नहीं कर सकता। तो बुलेट की जो साउंड है ना भाई, वो स्पेशली लोगों को अट्रैक्ट करती है। इसके ऊपर आप एग्जॉस्ट लगा के जैसी साउंड ये बाइक निकाल के देती है आपको, वैसी और कोई भी मोटरसाइकिल किसी भी ब्रांड की आपको निकाल के नहीं दे सकती। तो साउंड जो है ना, साउंड की वजह से ये फेमस हुई थी बाइक, इसकी साउंड की वजह से लोग, लोगों ने इसको लेना पसंद किया था, ठीक है ना। और जिस प्राइस रेंज में ये आती है उसके अनुसार इसके अंदर पावर भी काफ़ी अच्छी आपको देखने को मिलती है, क्योंकि 28 न्यूटन मीटर का टॉर्क आपको इस बाइक के अंदर देखने को मिलता है। तो टॉर्क काफ़ी अच्छा है इस बाइक के अंदर और पावर 19.1 bhp की है, तो इस वजह से भी लोग इसको बहुत पसंद करते हैं। ऊपर से आर्मी ने भी इस बाइक को जो है यूज़ करना स्टार्ट कर दिया था अर्ली नाइन्टीज़ के अंदर अगर हम बात करें तो उस टाइम पे भी भाई इस बाइक को काफ़ी ज़्यादा हाइप मिली। भाई आर्मी वाली बुलेट या आर्मी में इसको भाई यूज़ किया जाता है तो कुछ तो बात होगी बाइक के अंदर। तो ये भी कुछ रीज़न है कि बुलेट इतनी फेमस है। बाकी लुक एंड डिज़ाइन जो है इस बाइक का आप देख पा रहे हो, काफ़ी बढ़िया आपको डिज़ाइन मिलता है। किसी और कंपनी की किसी भी बाइक में ऐसा लुक एंड डिज़ाइन आपको देखने को नहीं मिलता। ऊपर से भाई बुलेट ने एक लेगेसी मेंटेन की हुई है, 1931 या 32 से कंपनी इसको बेच रही है और आज भी बाइक दबा के बिक रही है। तो एक बहुत लंबे समय से जो है बाइक बिकती हुई आ रही है, तो लोग इसको जानते हैं, तो इसका काफ़ी पुराना नाम हो गया है, ठीक है ना। तो लोगों के भाई जो आप हमारी जनरेशन की बात करें तो उनके दादा परदादा बाप पापा वगैरह सब जानते हैं इस बाइक को, तो एक लेगेसी हो गई है इस बाइक की। रॉयल इनफील्ड को कोई नहीं जानता, काफ़ी लोगों को तो पता ही नहीं होता भाई इसकी कंपनी का नाम रॉयल इनफील्ड है, सब बुलेट ही बोलते हैं। तो ये भी एक चीज़ है भाई। ऊपर से ये एक ही कलर के अंदर आती है, एक ही डिज़ाइन के अंदर आती है, ना कुछ इसके अंदर ज़्यादा वेरिएंट आते हैं। हालांकि ई एस वगैरह की अलग बात है, वो इतनी नहीं बिकती भाई। जो स्टैंडर्ड आप देख रहे हो ना, ये एक ही तरह की आती है और इसी लुक एंड डिज़ाइन के अंदर इसको लोग पसंद करते हैं। हैंड पेंटेड टैंक आता है, ठीक है, थ्री डी में लोगो आता है। पहले तो भाई लोहे का भी आता था और इस बाइक को हाथ से बनाया जाता था, तो इस चीज़ को भी काफ़ी लोग पसंद करते थे। तो ये भी कुछ रीजंस हैं इस बाइक को पसंद किए जाने के। बाकी आगे अगर हम बात करें तो बिल्ड क्वालिटी, जैसा कि आप इस बाइक की देख पा रहे हो, बिल्ड क्वालिटी के मामले में भाई ये बाइक बहुत सॉलिड है, रफ एंड टफ बाइक है। आप खेतों में चलाओ, ख़राब रास्तों पे चलाओ, काफ़ी सॉलिड बिल्ड क्वालिटी के साथ ये बाइक आती है, जल्दी से हिलती नहीं है, पूरी बाइक आयरन की बनी हुई है। ओके, और प्राइस भी इसका काफ़ी अट्रैक्टिव रखा गया है जिस रेंज में ये बाइक आती है, तो 350 सीसी के अनुसार इसका प्राइस भी काफ़ी अट्रैक्टिव है। 350 सीसी में बुलेट सबसे सस्ती बाइक है भाई अगर हम बात करें तो। ओके, और एक इसकी लेगेसी भाई किक स्टार्ट के साथ आज ये बाइक आज भी किक के साथ आती है सिर्फ, तो इस वजह से भी लोग इसको पसंद करते हैं भाई कि सिर्फ किक से स्टार्ट करने के बुलेट को अलग ही मज़े हैं, तो वो चीज़ भी भाई मैंने देखी है। बाकी माइलेज और मेंटेनेंस भी काफ़ी कम है इस बाइक की। अगर आप 350 सीसी के अनुसार देखो तो 40 तक की माइलेज आपको आराम से निकाल के दे देगी बाइक अगर आप बढ़िया से चलाते हो तो। और मेंटेनेंस भी कोई ज़्यादा नहीं है, पंद्रह सौ रुपये में सर्विस हो जाती है बाइक की, कहीं सर्विस करवा लो सभी जगह इसके मैकेनिक भी इजीली अवेलेबल हो जाते हैं। तो ये भी कहीं ना कहीं जो है इस बाइक को लेने का रीज़न है, क्योंकि वाइड नेटवर्क है भाई, रॉयल इनफील्ड के खुद के सर्विस सेंटर्स जो हैं हर जगह अवेलेबल हैं। तो ये भी चीज़ जो है मुझे लगती है भाई कि इस बाइक को लोग पसंद करते हैं इतना। बाकी मॉडिफिकेशन की कोई कमी नहीं है भाई, बुलेट के अंदर आप क्या मॉडिफाई नहीं करा सकते, कितनी आप मॉडिफिकेशन करा लो, ठीक है। रिलायबल ब्रांड है एक रॉयल इनफील्ड, ड्यूरेबिलिटी के मामले में भी भाई बुलेट का क्या कहना है, काफ़ी ड्यूरेबल बाइक है और कंफर्ट वगैरह के मामले में भी अच्छी है दूसरी बाइकों के मुकाबले। अगर आप बुलेट चलाओगे तो आपको छोटे मोटे गड्ढे तो फील ही नहीं होते हैं। तो ये कुछ मोटे मोटे रीजंस हैं जिनकी वजह से मुझे लगता है भाई स्पोक व्हील्स के साथ आती है ये, रेट्रो लुक्स आपको बाइक निकाल के देती है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जिनकी वजह से मुझे लगता है भाई कि इस वजह से जो है बुलेट इतनी फेमस है और पसंद करते हैं लोग, और हर कोई भाई बुलेट चलाना एक बार तो ज़रूर चाहता है लाइफ में, ठीक है। तो ये थे भाई कुछ रीजंस जिनके बेसिस पे मुझे लगता है कि बुलेट इतनी फेमस है इंडिया में। बाकी आप भी कुछ बताओ कमेंट सेक्शन के अंदर कि क्या लगता है आपको कि क्यों ये बाइक इतनी ज़्यादा पसंद की जाती है, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you.